हेलो एवरिवान, वेलकम टू माई चैनल, टेस्ट वित रीना, आज मैं एक सिंपल सी अद्रक और अजवाइन की चाय सेर करूँगी, इसके साथ के बेनिफिट्स भी सेर करूँगी दो कप चाय बनाने के लिए, एक कप हम पानी लेंगे, इसके साथ हम हाफ कप पानी डालेंगे, जिसे हमें इसे अच्छी तरह से उबालना है दो इंच का एक अद्रक डालेंगे, इसको हम अच्छी तरह से कूट लेंगे, जिससे इसका स्वाइन और भी बढ़ेगा एक चम्मच्छम अजवाइन डाड करेंगे इससे मीडियम फ्लेम में बॉयल करेंगे अद्रक और अजवाइन सर्दी युखाम से बचाती है क्योंकि इसकी प्रकरती गरम होती है जो कि सरी को गरम रखने के लिए बहुत ही हल्पुल है साथ ही साथ आलस पन को भी दूर करती है इसके साथ युमुनिटी पावर को भी ये बूश्ट करती है ये ब्लड पेसर को भी कंट्रोल करता है इसके और भी भूछ सारे बेनेफिट्स है जो मैं आप से सेर करूंगी तो वीडियो को एन तक देखिए अभी इसमें हम चाय की पत्ती डाल देंगे मैं एक टबस्पन चाय की पत्ती डाल रही हूँ चाय के पत्ती को आप उबलते हुए पानी में ही डाले इससे इसका रंग और कलर दोनों ही अच्छा आता है इसको मिडियम फ्ले में एक मिनट तक हम उबलने देंगे ये जो अजवाइन है डायेशन में भूत हेल्प करती है साथी साथ एसिडिटी ग्यास की प्रॉबलम को भी दूर करती है दो कप चाय बनाने के लिए मैंने इसमें एक कप पानी प्लस हाफ का पानी लिया था अब एक कप दूद हम इसमें आठ करेंगे मैं इसमें डू टेबल स्पन चीनी आठ कर रही हूँ आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी इसमें आठ कर सकते है हमें इसे अच्छी तरह से उबालना है जब तक की चाय पती का कलर इसमें आ जाए और दूद का कच्चापन भी दूर हो जाए अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो इस चाय को ज़रूर दिंचरिया में लाए क्यूंकि अजवाइन में फेट कंट्रोल करने की भी ख्यमता है मीडियम फ्लेम में दो बाल आने तक हम इसे बॉइल होने देंगे यह बहुत ही रिफ्रेशिंग टी है जो की माइन को रिफ्रेश करता है और पिने में भी बहुत टेस्टी है यह बनके अभी रेडी हो गया है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें सेर करें सस्प्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग